अतीक हत्याकांड को, अतीक के बेटे के इनकाउंटर को बहुत समय हो चुका है, लेकिन आज भी आप देखेंगे नेशनल मीडिया पे अतीक का नाम हट ही नहीं रहा है। कुछ लोगों ने यहाँ तक कह दिया कि गुड्डू मुस्लिम का ये बताने वाला था अशरफ कि गुड्डू मुस्लिम जो है वो अभी यूपी पुलिस के पास है। तो इन सब मुद्दों पे आज हम लोग बात करने के लिए उत्तर प्रदेश के पूर्व DGP डॉक्टर विक्रम सर के पास आए हैं और सर से हम लोग इस बारे में भी बात करेंगे कि बुरखे के अंदर बचना क्या बहुत इजी होता है, इसलिए शायद Shaista Parveen कह लीजिए या फिर मुख्तार अंसारी की बीवी कह लीजिए, जिनका इनाम तो बढ़ता जा रहा है लेकिन वो पकड़ी नहीं आ रही, पकड़ में नहीं आ रही हैं। तो क्या बुरखा एक बहुत बड़ा फैक्टर है इन लोगों के बचने के पीछे? सर से आज हम लोग बात करेंगे। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है Rajdharma पर।
नमस्कार अर्चना जी।
सबसे पहला सवाल पूछूंगी, बुरखा हो तो बचाव हो सकता है क्या?
निसंदेह बचाव हो सकता है, क्योंकि बुरके से एक तो चेहरा और भावभंगिमा छुप जाती हैं। दूसरा जो टेक्नोलॉजी है, मैं पर्चा आउट नहीं करना चाहूँगा कि फेशियल रिकग्निशन सॉफ्टवेयर भी निष्प्रभावी हो जाता है किसी हद तक, लेकिन अच्छा समाचार पहले, अब बुरा समाचार बाद में। सिर्फ चेहरे की भावभंगिमा ही छुपती है, बाकी सारे फीचर्स, चाल चलने के तौर तरीके, शरीर में दिव्यांगता, ये तमाम चीज़ें बुरके पहनने के बाद भी होशियार और कुशल देखने वाला वो पुलिसकर्मी हो, महिला पुलिसकर्मी हो या सॉफ्टवेयर हो, वो पता लगा लेगा। ये तो हुई एक बात, लेकिन ये इसमें कोई शक नहीं है कि बुरके के ये लाभ हैं कि पहचान थोड़ी कठिन हो जाती है।
तो क्या सर बुरखे की वजह से अभी तक हम देखा जाए तो शाइस्ता का बेटे का इनकाउंटर हो गया, उसका पति मारा गया, उसके देवर के साथ हम लोगों ने देखा कि वो भी मारा गया, लेकिन अभी तक वो सामने नहीं आई है, कहीं ना कहीं पुलिस के हाथों से बचती हुई नजर आ रही है। अभी मैं ये भी सुन रही हूँ कि मुख्तार अंसारी की धर्मपत्नी पर भी जो है वो इनाम बढ़ चुका है, पच्चीस से पचास हज़ार से पचहत्तर हज़ार हो गया है। तो क्या ये बुरखा जो है एक बहुत बड़ा फैक्टर है कि यूपी पुलिस के लिए एक फेलियर नजर आ रहा है बुरखा?
नहीं नहीं नहीं, बुरका कोई फेलियर का वो नहीं है। बुरका एक सामान्यता एक चीज़ होती है, एक बहुत ही सामान्य उन्नीस बीस का ही फर्क होता है, और जितना अंतर नाखून और नाखून के पीछे गोश्त का अंतर, उतना ही अंतर होता है। लेकिन बाकी जो तमाम साक्ष्य हैं वो अकाट्य होते हैं और उसके माध्यम से पुलिस उन तक पहुंच सकती है। ये सही है कि हो सकता है कि उन्होंने उन संसाधनों का प्रयोग बंद कर दिया हो, लेकिन जो ह्यूमन इंटेलिजेंस है, जो फील्ड वर्क इंटेलिजेंस है, वो तो बरकरार है और आज नहीं तो कल ज़रूर मिलेंगे। मुश्किल ये है कि वो भी एक शातिर दिमाग की गैंग मेंबर रही है, उसको तौर तरीके मालूम है, पुलिस के भी और गिरोहों को भी, अपराधियों के भी और चोटों के भी, तो उसको सब मालूम है और अपने सावधानियां बरत करके वो आज तक बची हुई है।
जी।
लेकिन जल्द से जल्द पुलिस उनको पेश करेगी।
पुलिस के सामने बीस पड़ती हुई क्या शाइस्ता नज़र आ रही है क्या सर आपको?
नहीं नहीं, बीस तो मैं नहीं कहूँगा, बीस तो यूँ नहीं पड़ रही हैं क्योंकि वो अभी भूमिगत हैं, इनाम होता जा रहा है। और अगर उनको कामयाबी होती तो वो अपना खोया हुआ साम्राज्य हजारों करोड़ का, उसके ऊपर कोई दावेदारी या उसके ऊपर कोई कार्रवाई करती। वो एक भगोड़े भूमिगत और पलायित अपराधी हैं, तो उसमें वो बीस कैसे पड़ गई? उनका साम्राज्य तो तहस नहस हो गया। गिरफ्तारी और अनु, आपराधिक अनुसंधान के कई चरण होते हैं। पहले अपराध का पंजीकरण पहला कदम, दूसरा कदम पूछताछ, तीसरा कदम उनकी तलाश, चौथा गिरफ्तारी, गिरफ्तार ना हो तो पुरस्कार की घोषणा, छठा पलायित अपराधी, और उसके बाद तो फिर ठीक है।
जी जी। अच्छा।
आपका दांव लग जाए तो आप पुलिस के ऊपर गोली चला दीजिए, पुलिस का दांव चलेगा वो आपके ऊपर गोली चला देगी।
सर यूपी पुलिस ने जो आपने लास्ट वाला बताया ठीक है, ये वाली रणनीति आजकल ज़्यादा अपनाई है क्या?
जो भी आक्रामक होगा, प्रोएक्टिव होगा, ये रणनीति जो घर में बैठ करके एयर कंडीशन में जैसे बैठ करके एक पुलिसिंग का तौर तरीका होता है कि एसी के कमरे में बैठ जाइए और खूब स्टेटमेंट्स बनाइए, खूब सुंदर सुंदर नाना प्रकार के इंद्रधनुष के उसमें हाईलाइटर लगाइए कि ये बड़ा क्रियाशील है और दूसरा ये जो है उतना क्रियाशील नहीं है, इसकी संपत्ति यहाँ है, इसके मित्र यहाँ है।
जी।
और दूसरा तरीका है कि ये एक घंटे सुबह सात से आठ तक कर लीजिए, उसके बाद ए के फोर्टी सेवन और पाँच सौ राउंड अपने बगल में रखिए और पचास सिपाही लेकर के निकल जाइए जहाँ जहाँ हो, दस पार्टी बना के भूखे शेर की तरह, और तब घर लौटिए जब आप उसको पकड़ लें। मैंने दोनों तरीके पुलिसिंग के आपके सामने रख दिए। एक तरीका पहले वाला था जो मैंने आपको बता दिया, एसी में बैठिए, खूब आनंद लीजिए समोसे और चाय का।
जी।
और दूसरा ये था कि जंगल में निकल जाइए जहाँ कहीं भी हो, ए के सैंतालीस और पाँच सौ राउंड लेकर के अपनी टीम के साथ, कुछ सादे कपड़ों में, कुछ वर्दी में और कुछ बुरके में भी। मैं जब आप इशारा कर रहा हूँ, मैं अनुभव के आधार पर कर रहा हूँ, कोई हवा में गांठ नहीं बांध रहा हूँ मैं। और जहाँ जिसकी जो दांव लग जाए फिर दो दो हाथ हो जाए।
उत्तर प्रदेश की जो पुलिस है, महिला पुलिसकर्मी है, वो बुर्का पहन के इन्वेस्टिगेशन करें आप?
ये मैंने कहाँ कहा कि बुर्का पहन के महिला पुलिस, ये तो मैंने नहीं कहा महिला पुलिस, मैंने कहा बुर्का पहन के जहाँ ज़रूरत होती है, वो पुरुषकर्मी भी हो सकते हैं, महिला भी हो सकती हैं, जहाँ ज़रूरत पड़ती है वहाँ पे ये किया जा चुका है और बड़े अच्छे रिजल्ट्स आए हैं। ये
एग्जाम्पल सर, एक आध एग्जाम्पल
भीड़ भाड़ वाले स्थानों में जहाँ पर पुलिस सामान्यतः नहीं पहुँच पाती है, जब महिला पुलिस की उतनी बड़ी संख्या नहीं थी, न उनका वो स्तर का प्रशिक्षण था हथियार चलाने के जैसे आज, तो उस कद काठी का जैसे एक छः फुट चार इंच का है वो बुर्का पहन लेगा तो छुप नहीं सकता है, या पुलिस का बूट पहन के बुर्का पहन ले तो छुपेगा नहीं। लेकिन अगर जैसे पाँच छः, पाँच फुट छः इंच, पाँच फुट सात इंच का एक दुबला पतला पुलिसकर्मी है, हथियार चलाना जानता है, तो बुर्का पहना करके उसको उस तरीके से सुरागरसी पतारसी ज़रूरत पड़ने पे हथियार चलाने पे बहुत अच्छी कामयाबी मिल सकती है और मिली है।
मिली। तो शाइस्ता वाले में क्या सर ये वाला यूज़ हो रहा है क्या इन्वेस्टिगेशन?
मुझे तो जानकारी है नहीं, लेकिन मैं ये भी नहीं कह सकता हूँ कि इसका इस्तेमाल नहीं हुआ होगा। ऐसा कोई तर्कस जो पुलिस के तर्कस में जो तीर है जो पुलिस के पास है उसका इस्तेमाल ना हो, ये मैं मानने को तैयार नहीं हूँ। हर तीर चलाया जा रहा है।
हर तीर चलाया जा रहा है अपने शिकार को पकड़ने के लिए। सर एक और बात मैं अगर यहाँ से पूछूँ तो टीवी पे हेडलाइन सर ख़त्म ही नहीं हो रही है अतीक का। अतीक को मरे इतने दिन हो गए लेकिन फिर भी अतीक अतीक अतीक, उसके गुनाहों का जो पिटारा है वो इतना ज़्यादा है कि अगर आप उसको एक महीने तक भी लगातार चलाएंगे आज के बाद भी तो भी ख़त्म नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे एक सवाल ये है कि क्या यूपी पुलिस के पास गुड्डू मुस्लिम एटीएस के पास है?
ये तो हास्यास्पद बात आप कह रहे हैं। पुलिस में अगर आज STF के अधिकारी आज पनीर पकौड़ा खाएंगे तो पूरे उत्तर प्रदेश में मालूम हो जाएगा कि आज उन्होंने पनीर पकौड़ा खाया है। कोई भी चीज़ छुपी नहीं है, वो बिल्कुल शीशे के घर में रहते हैं, क्या होता है क्या नहीं होता है। और आज के इलेक्ट्रॉनिक और IT के ज़माने में और आप ऐसे जुझारू पत्रकारों के रहते कोई किसी के कब्जे में हो और अगले को मालूम ना पड़े, असंभव, वो संभव ही नहीं है।
तो ये जो नेशनल मीडिया है सर, ये बोल रहे हैं कि हमने डिकोड कर लिया है, हमने डिकोड कर लिया है कि अशरफ क्या बोलने वाला था जब गोली चलने से पहले, कि गुड्डू मुस्लिम को पुलिस ने पकड़ रखा है, अपने तरीके से उसको इस्तेमाल करेगी।
अर्चना जी, ये सब अफवाहों का बाजार है, जितने मुंह उतनी बात, कल्पना शक्ति की उड़ान देखती रहिए। ये सिर्फ उनकी एक बहुत ही क्रियाशील कल्पना शक्ति है जो वहाँ पर अंधेरे में पता नहीं क्या क्या चित्रण और चित्र दिखा रही उनको। आप क्या समझती हैं कि कोई गुड्डू मुस्लिम तो छोड़ दीजिए, कोई रिक्शे वाला भी अगर पकड़ लिया होता ये बात छुपती नहीं। अब तक हेडलाइंस आ जाते कि पुलिस ने एक नाजायज़ हिरासत में ले लिया है, कहीं उसकी मुठभेड़ ना हो जाए।
जी।
मानवाधिकार वाले आप लोग जा करके एड़ी चोटी रगड़ देते जहां पर वे होता रिक्शे वाला या गुड्डू मुस्लिम, अब तक आपसे छुपा थोड़ी होता।
हम्म, तो सर ऐसे मीडिया जो कर्मी हैं उनको आप क्या बोलेंगे जो अपने टीआरपी के लिए ये बात कह रहे हैं कि पुलिस ने उसको पकड़ रखा है, ये आप कितना अपने अगर आप अगर अभी पुलिस में होते या फिर आप अभी उत्तर प्रदेश की पुलिस में होते तो अगर ये मीडिया ऐसी बात कर रही है तो आपको ये किस तरीके से असर करता? आपकी इन्वेस्टिगेशन
निहायत गैर जिम्मेदाराना, सबसे निहायत गैर जिम्मेदाराना, पुलिस का मनोबल गिराने वाला, पुलिसकर्मी और पुलिस विभाग केवल कानून से चलने वाला है, केवल कानून से चलने वाला है।
जी।
और अगर फिर भी नहीं मानते तो मैं उनको फिर कानूनी नोटिस भी देता कि मुझे तो नहीं मालूम कहाँ गुड्डू मुस्लिम, आप आके हमें बता दीजिए हमारे किस तहखाने में बंद है और कौन किस मगरमच्छ की वो भेंट होने वाला, ज़रा हमें भी तो आके प्रकाश डालें अपनी।
हम्म। और ये सर इन्वेस्टिगेशन पे ये किस तरीके से प्रभाव डालता है, जो इनकी ये जो बातें सूत्रों के जो अनुसार वाली जो बातें होती हैं, इन्वेस्टिगेशन पे ये किस तरीके से असर डालता है?
निन्यानवे परसेंट इसको हंसी में टाल देते हैं। आपके पास कुछ चलाने को नहीं है, अपने लाभ के लिए आप जो है ये सब की कहानियाँ बाकी अगले अंक में पढ़िएगा, इसको चला रहे हैं। अतीक अतीत में गए हो न गए हो, लेकिन उनके किस्से कहानियों का बाजार खूब गर्म है, उससे लोगों को बड़ा लाभ हो रहा है।
जी।
खासकर मीडिया कर्मियों का जो आपने बताया, एक खास मीडिया कर्मियों का बड़ा लाभ हो रहा है। कुछ कह रहे हैं कि साहब बड़ा जुल्म हो रहा है, कुछ कह रहे हैं कि उसकी संपत्ति पे लोग नाजायज़ कब्जा कर रहे हैं। तो ऐसी लूट की संपत्ति में जायज़ क्या होता है, ज़रा ये और प्रकाश डालने, आपने सुना उसकी संपत्ति पे बहुत नाजायज़ कब्जा हो रहा है, जैसे उनकी संपत्ति बड़ी जायज़ थी। लोगों की पीड़ा भी तो आप देखिए, मतलब आँसू नहीं थम रहे लोगों के, हिचकियां जो है अभी तक नहीं बचे, सिसकियां अभी चली जा रही हैं। इन बेशर्म लोगों को चाहिए, अतीक एक हत्यारा, एक अपराधी, समाज विरोधी, निर्लज्ज अपराधी था, इसके ऊपर नहीं। और उसके बारे में जितनी चर्चा आप करनी थी आपने कर लिया। अरे एक नींबू से कितने बाल्टी तुम रस निकाल लोगे भाई?
कितनी बाल्टी रस निकाल लोगे, सही बात है सर। एक और जब हम लोग खबर देखते हैं तो हमने ये देखा कि अतीक का जो ऑफिस था, जो उसका दफ्तर था, अभी नया हम लोगों को देखने को मिला, वहाँ पे खून से सना चाकू है, कपड़े में सना खून है। तो ये आपका सर एंगल क्या कहता है, किसका हो सकता है, किस तरीके का वहाँ पे क्या, क्योंकि खाली पड़ा था तो वहाँ पे ऐसे अपराधी अभी भी घूम रहे हों, क्या पता वो अपना अपराध करने वहाँ पे गए हों रात के अंधेरे में, क्या आपका एंगल क्या कहता है?
अर्चना जी, मैं ये कहूँगा कि इस पे कयास खूब लग रहे हैं, जितने आदमी उतनी थियरीज आ रही हैं। हर व्यक्ति जब जाते हैं वहाँ, आप देखिए नेशनल टेलीविज़न पे तो शर्लॉक होम्स की तरह यहाँ पे ये हुआ, वहाँ पे वो हुआ, और आला खुर्दबीन आला लगा करके इतनी भावभंगिमा बना करके जैसे उनसे बड़ा अपराध अनुसंधान करता न विश्व में हुआ है न होगा।
जी।
मोटी बात संभावना पे नहीं, खून की जांच हो जाने दीजिए। अरे आप जो कह रहे हैं शाइस्ता का था तो शाइस्ता का खून और ब्लड ग्रुप सबको मालूम होगा, उससे कंपेयर हो जाएगा।
जी।
नंबर दो, ये किचन के इतने बड़े चाकू से सुसाइड और हत्या तो मैंने ज़रा कम देखी, होने को तो खैर ब्लेड से भी हो जाती है, लेकिन हमें क्या लगता है जो आपने अपने प्रारंभिक संबोधन में कहा, कोई चोर उचक्के बदमाश घुस गए होंगे, उन्होंने देखा होगा ज़रा हाथ साफ करें, क्योंकि ये तो कब्रिस्तान में भी जाके कब्र क्यों खोदते हैं कि अगर किसी की अंगूठी या गले में चेन या पायजेब होगी तो खोद करके निकाल लेंगे।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
इसी तरह की वहाँ जाकर के कोई चोरी, मेरी एक संभावना है, मेरे पास कोई प्रमाण नहीं है और न मैं कयास लगाता हूँ, लेकिन सबसे बड़ी संभावना की अगर है तो दो तीन चोर गए होंगे, वहाँ दिखा होगा माल लंबा, आपस में जूतम पैजार हुई होगी, जिसके हाथ में जो आया खूब चलाया होगा।
जी।
लेकिन अगर महिला के कपड़े मिले हैं, पर्स मिला है, ये गुत्थी नहीं सुलझ पा रही है।
ये गुत्थी नहीं समझ पा रही है, ये कहीं ना कहीं गंभीर हो सकता है सर।
हाँ, गंभीर तो हो ही सकता है, क्योंकि महिला का ऐसी महिला अपराधी कम से कम प्रयागराज में ढूंढना मुश्किल है जो आधी रात को अतीक के अड्डे पर चली जाए, जहाँ पर बुलडोज़र चल चुका है और पुलिस की निगरानी में होने की संभावना है, वहाँ महिला का जाना तो हाँ, लेकिन जैसे इस तरीके के चोट्टे जो कब्रिस्तान में जाके कब्र खोद करके अंगूठी वगैरह निकालते हैं, उस तरीके के अपराधी अगर गए हों तो बात अलग है। लेकिन अभी ये मामला बहुत ताज़ा है, पुलिस को अनुसंधान करने का अवसर मिलना चाहिए जिससे कि सच्चाई सामने आ सके।
सच्चाई सामने। आपने कहा कि ये मामला बहुत गंभीर है, तो क्या सर उत्तर प्रदेश की पुलिस को उन जगहों को सीज नहीं कर देना चाहिए जो सेंसिटिव हैं, जो बाद में केस के तौर पे यूज़ कर सकते हैं उसको एज अ टेस्टिमोनियल?
देखिए, वो सी केस प्रॉपर्टी भी है, वो केस प्रॉपर्टी भी है और सीन ऑफ क्राइम भी है।
जी।
हर हालात में उनको सील होना चाहिए था, पुलिस की ड्यूटी लगनी चाहिए थी, सीसीटीवी लगना चाहिए था। और अगर ये तीनों चीज़ हो जाते तो शायद ये दुर्घटना या खून की बातें प्रकाश में नहीं आती। लेकिन आज एक, मैं कहूँगा कि एक ऐसी स्थिति ऊहापोह की उत्पन्न हो गई जिसका जवाब देना मुश्किल हो रहा है।
कहीं ना कहीं इन सब मुद्दों पे कहीं ना कहीं फेल हो रही है उत्तर प्रदेश की पुलिस, सवाल उठाना बनता है।
फेलियर तो नहीं, हाँ प्रशासनिक एक त्रुटि तो मैं कहूँगा, एक प्रशासनिक त्रुटि तो मैं मानूँगा ही। प्रशासनिक त्रुटि वो भी थी जब अतीक और अशरफ मारे गए, वो भी बहुत बड़ी, वो छोटी नहीं, वो बहुत बड़ी प्रशासनिक चूक थी मैं मानता हूँ, और ये भी प्रशासनिक चूक मानता हूँ।
ओवर कॉन्फिडेंस कहेंगे सर इसको?
नहीं नहीं नहीं, ओवर कॉन्फिडेंस होता तो ऐसी बात नहीं होती। मैं समझता हूँ कि जब इतने ज़्यादा काम आप लोग उनको सोने का तो मौका दें, लेकिन जब आपने उनको मौका ही नहीं दिया सोने का, विश्राम का, तो ये त्रुटि होगी। वरना ये तो मौलिक चीज़ है, थाने का इंचार्ज ही बता देगा कि यहाँ पर ड्यूटी लगाओ, या दो होमगार्ड लगा दो, सीसीटीवी लगा दो, उसमें तो कोई बात थी नहीं।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन जब नहीं हुआ तो ये चीज़ सोचनी पड़ेगी कि क्यों नहीं हुई। मैं समझता हूँ कि इतना ज़्यादा काम प्रयागराज पुलिस के पास आज की तारीख में है, दो दो एस I Ts, एक जुडिशल कमीशन और उसके बाद तमाम चीज़ों का जो इन्वेस्टिगेशन फुल टाइम जो अतीक और अशरफ और उनके साम्राज्य का है, उसमें मैं समझता हूँ कि अगर चौगुनी पुलिस भी लग जाए तो शायद पूरा करना उनके लिए बहुत आसान नहीं होगा। इन परिस्थितियों में अगर ड्यूटी नहीं लगाए, वो मात्र त्रुटि, जैसे दंगे की स्थिति होती है तो आदमी फिर मौलिक काम पुलिसिंग भूल जाता है, फिर जो फायर फाइटिंग होती है वही फायर फाइटिंग ही करता है। तो ये फायर फाइटिंग के चक्कर में जो बाकी इश्यूज थे वो कहीं पीछे चले गए।
वर्कलोड आप कह रहे हैं कि वर्कलोड इतना ज़्यादा है कि ये तो ये आपने सर ये बात कही, आप उत्तर प्रदेश के पूर्व DGP भी रह चुके हैं, तभी शायद लोग आपको इतना सुनते भी हैं।
जी हाँ, ज़्यादा हो जाता है।
तो अगर आज आपकी स्थिति में ऐसा कुछ हुआ होता तो आप इसको क्या एंगल करते, लोगों को आप क्या जवाब देते, आपकी इस समय क्या स्टेटमेंट होता?
एक ही लाइन का होता है, आपराधिक अनुसंधान चल रहा है, जो बेस्ट इन्वेस्टिगेटर्स हैं, जो बेस्ट टूल्स ऑफ इन्वेस्टिगेशन है, साइंटिफिक, उन सबको लगाया जा चुका है और आपके सामने जो सच्चाई है वो सामने आ जाएगी और आएगी। मैं हूँ, इंडिविजुअल्स मैटर नहीं करते हैं, विक्रम सिंह मैटर नहीं करता है, इंस्टीट्यूशन संस्था मैटर करती है। संस्था है पुलिस महानिदेशक की, संस्था है पुलिस आयुक्त की, और वो उसका उत्तर देंगे। प्रशिक्षित लोग हैं, चाहे रमित शर्मा हो चाहे DGP हो, इस बात का उत्तर वो अवश्य देंगे।
अवश्य देंगे। तो आपने ये सुना विक्रम सर को, और इन्होंने सारे मुद्दों पे बताया, कहीं ना कहीं इन्होंने ये भी बताया कि वर्कलोड के कारण भी एक ऐसा हो सकता है कि ये छोटी-छोटी जो त्रुटियां हैं वो हो सकती हैं। इसी के साथ धन्यवाद।